जम्मू कश्मीर और हरियाणा विधानसभा चुनाव के लिए मतदान संपन्न हो चुके हैं और नतीजों से पहले हार जीत का अनुमान लगाने वाले एग्जिट पोल भी जारी कर दिए गए हैं, जिन्हें देखकर ऐसा लग रहा है कि भारतीय जनता पार्टी के हाथ से दोनों राज्य छूट गए हैं। एग्जिट पोल के आंकड़े बताते हैं कि हरियाणा में कांग्रेस तो जम्मू कश्मीर में कांग्रेस और नेशनल कॉन्फ्रेंस के गठबंधन की सरकार बनने जा रही है। दोनों ही राज्यों में सरकार बनाने के लिए 46 सीटें लाना जरूरी है और ज्यादातर एग्जिट पोल में कांग्रेस इस आंकड़े तक पहुँचते नजर आ रही है। दैनिक भास्कर पोल ऑफ पोल्स के अनुसार हरियाणा चुनाव के 12 सर्वे में कांग्रेस की सरकार बनती दिख रही है। पार्टी को लगभग छप्पन सीटें मिलने का अनुमान है, जो बहुमत से 10 ज्यादा है, जबकि भाजपा के 27 सीटों में सिमटने का अंदाजा लगाया गया है। वहीं जम्मू कश्मीर के पोल ऑफ पोल्स की बात करें तो 10 में से 5 में नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस गठबंधन की सरकार बनने का अनुमान है। वहीं कुछ पोल्स में एनसी और कांग्रेस को 40 सीटें मिलने की संभावना जताई गई है। वहीं बीजेपी जम्मू कश्मीर में 30 सीटें ला सकती है और महबूबा मुफ्ती की पार्टी पीडीपी 10 के आसपास सीटें जीत सकती है। अब आइए एक एक करके एग्जिट पोल जारी करने वाली बड़ी संस्थाओं के अनुमान पर नजर डालते हैं। सबसे पहले हरियाणा की बात करते हैं। सी वोटर के एग्जिट पोल में यह अनुमान लगाया गया है कि कांग्रेस हरियाणा में 50 से अंठावन सीटें जीत सकती है, जबकि बीजेपी 20 से 28 में सिमट सकती है। वहीं जेजेपी को बामुश्किल 2 और अन्य 10 से 14 सीटें हासिल कर सकते हैं। भास्कर रिपोर्टर्स पोल का अनुमान है कि हरियाणा में कांग्रेस को 44 से चौवन, भाजपा को 19 से उनतीस, आईएनडीएल को 1 से 5, जेजेपी को संभवतः 1 और अन्य को 4 से 10 सीटें मिल सकती हैं। रिपब्लिक मैट्रिक्स का अनुमान है कि हरियाणा में कांग्रेस 55 से बासठ, बीजेपी 18 से 24, आईएनएलडी 3 से 6, जेजेपी 3 और अन्य 2 से 5 सीट पा सकते हैं। अच्छा, हरियाणा के एग्जिट पोल में आम आदमी पार्टी का जिक्र देखने को ही नहीं मिल रहा है। जिस कॉन्फिडेंस से आपने इंडी गठबंधन से किनारा कर अकेले चुनाव लड़ने का दम भरा था, वो एग्जिट पोल आने के बाद खुश हो गया है। आम आदमी पार्टी इस बात से खुश है कि इस राज्य में बीजेपी हार रही है। इस बात का उन्हें अफसोस नहीं है कि केजरीवाल का जेल से छूटने के बाद जो हवा चली थी उससे एक पत्ता भी नहीं हिला है। खैर, अब आइए जम्मू कश्मीर के एग्जिट पोल पर नजर डालते हैं। सी वोटर के हिसाब से यहाँ एनसी और कांग्रेस को 40 से 48 सीटें मिल सकती हैं, जबकि भाजपा 27 से 32 सीटों में ही जीत सकती है, जबकि पीडीपी 6 से 12 और अन्य 6 से 11 सीटों पर जीत सकते हैं। दैनिक भास्कर रिपोर्टर्स पोल के हिसाब से जम्मू कश्मीर में कांग्रेस और एनसी गठबंधन को 35 से 40, बीजेपी को 20 से 25, पीडीपी को 4 से 7 और अन्य को 12 से 18 सीटें मिल सकती हैं, जबकि रिपब्लिक गुलिस्तान के आंकड़े सबसे अलग हैं। इसके हिसाब से जम्मू कश्मीर में बीजेपी को 28 से 30, एनसी को भी 28 से 30, पीडीपी को 5 से 7 और कांग्रेस को सिर्फ 3 से 6 सीटें ही मिल सकती हैं, जबकि अन्य 8 से 16 सीटों पर जीत सकते हैं। एग्जिट पोल के हिसाब से दोनों राज्यों में कांग्रेस और एनसी कांग्रेस की सरकार बनने की संभावनाएं ज्यादा हैं, मगर ये एग्जिट पोल पूरी तरह से सच साबित होंगे इसकी गारंटी कोई नहीं दे सकता है। लोकसभा चुनाव में इन सभी चैनल्स के एग्जिट पोल ने एनडीए को 370 प्लस सीट लाने का अनुमान जताया था, जो परिणाम के हिसाब से आसपास भी नहीं भटकते थे। खैर, 8 अक्टूबर को दोनों राज्यों में हुए मतदान की काउंटिंग होगी और इसी के साथ परिणाम का भी पता चल जाएगा। वैसे आपको क्या लगता है इन राज्यों में किसकी सरकार बन सकती है, हमें कमेंट में ज़रूर बताएं और ऐसे ही कंटेंट्स के लिए Shabd Sanchi को फॉलो करते रहें। धन्यवाद।